Guide Guru पर। Welcome to all of you. जुड़ते जाइए दोस्तों, क्लास स्टार्ट हो गई है। स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel all exam guide Guru पर। Welcome to all of you. Welcome दोस्तों, जुड़ते जाइए सभी, क्लास स्टार्ट हो गई है। <clears throat> स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel all exam guide Guru पर। Welcome. Sukhvinder Nehra, Shubham Singh, Anjit, Anit, happy new year. नए साल की ढेर सारी शुभकामनाएं आपके लिए। जो भी चैनल पर नए स्टूडेंट हैं, चैनल सब्सक्राइब करते जाइएगा, बेल आइकन ऑन करते जाइएगा। क्लासेस रोज होती हैं, आप पर डे आ सकते हैं। टाइम टेबल डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है और आपको कमेंट बॉक्स में भी शेयर कर दिया जाएगा। तो एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का, नए साल की ढेर सारी शुभकामनाएं। आज फर्स्ट डे है और सुबह की पहली क्लास आप सभी अटेंड कर रहे हैं। आगे भी क्लासेस और अटेंड करते रहें। सब्सक्राइब कर लीजिएगा। नया साल आपके लिए शुभकामना लाएं, नई खुशियाँ लाएं, नए सूचनाएं मिलें आपके लिए सिलेक्शन की, अच्छी अच्छी पॉजिटिव है कि नहीं। जो शादी के लिए परेशान है उनकी शादी हो जाए, जो नौकरी के लिए परेशान है उनकी नौकरी हो जाए नए साल में, जो समझ रहे हो ना उनके लिए, ठीक है। तो चलो शुरू करते हैं अपन क्लास। सबसे पहला प्रश्न ये रहा स्क्रीन पर। क्वेश्चन नंबर वन, सूर्य से आने वाली यूवी किरणें प्रमुख रूप से किस कैंसर का कारण बनती हैं? क्या उत्तर हो जाएगा इस प्रश्न के लिए बतलाइए। राइट आंसर क्या है? सूर्य से आने वाली अल्ट्रावायलेट किरणें जो हैं किसका कारण बनती हैं? राइट आंसर क्या है इस प्रश्न के लिए सभी बताएंगे। सूर्य से आने वाली अल्ट्रावायलेट किरणें किसका कारण बनती हैं? क्या उत्तर हो जाएगा इस प्रश्न के लिए बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो यहां पर सही उत्तर क्या हो जाएगा? त्वचा का कैंसर। ऑप्शन नंबर डी इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में सबसे बड़ा स्तनपायी कौन सा है बतलाइए। सबसे बड़ा स्तनपायी कौन सा है? मैमल। राइट आंसर क्या है? खुश रहिए। Rohit mission NTPC, Pooja Mittal, Ramesh Yadav, Raj Aryan. Video को लाइक करते जाइए और शेयर करते जाइए वीडियो को। जो भी चैनल पर नए चैनल सब्सक्राइब करते जाएं। यहाँ पर सही उत्तर क्या हो जाएगा? निम्न में से सबसे बड़ा स्तनपायी कौन सा है? तो व्हेल मछली। ऑप्शन नंबर ए इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, आंसर दीजिए।
तो यहाँ पर सही उत्तर क्या हो जाएगा? निम्न में से किसे कोशिका का, सेल का पावर हाउस कहा जाता है? राइट आंसर क्या है इस प्रश्न के लिए बतलाइए। कोशिका का पावर हाउस किसे कहते हैं? तो यहाँ पर सही उत्तर क्या हो जाएगा? कोशिका का पावर हाउस कहा जाता है, राइट आंसर हो जाएगा माइटोकॉन्ड्रिया का। ऑप्शन नंबर बी इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। कोशिका का पावर हाउस किसे कहते हैं? माइटोकॉन्ड्रिया इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। जय Shri Mahakal, happy new year. Next question, pneumatophores की भूमिका क्या होती है? राइट आंसर क्या है बतलाइए। न्यूमेटाफोरस जो है जड़ होती हैं। न्यूमेटाफोरस जड़ों की क्या भूमिका होती है? राइट आंसर क्या है इस प्रश्न के लिए बतलाइए। न्यूमेटाफोरस जड़ों की क्या भूमिका होती है? राइट आंसर क्या है इस प्रश्न के लिए? हम्म, क्या उत्तर हो जाएगा इस प्रश्न के लिए बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो यहां पर सही उत्तर क्या हो जाएगा? राइट आंसर इस प्रश्न के लिए। तो न्यूमेटाफोरस जड़ें जो हैं ये क्या काम करती हैं? श्वसन के लिए ऑक्सीजन को प्राप्त करती हैं। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। न्यूमेटाफोर्स जड़ें जो होती हैं श्वसन के लिए ऑक्सीजन की प्राप्ति करती हैं। राइट आंसर हो जाएगा इस प्रश्न के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, अगला प्रश्न ये रहा स्क्रीन पर। संविधान सभा को संबोधित करने वाला अंतिम ब्रिटिश गवर्नर जनरल कौन था? संविधान सभा को संबोधित करने वाला अंतिम ब्रिटिश गवर्नर जनरल कौन था? राइट आंसर क्या है इस प्रश्न के लिए बताइए। <clears throat> क्या उत्तर हो जाएगा इस प्रश्न के लिए? जी हाँ, सोचिए समझिए आंसर दीजिए।
तो यहाँ पर सही उत्तर क्या हो जाएगा? राइट आंसर, संविधान सभा को संबोधित करने वाला अंतिम ब्रिटिश गवर्नर जनरल कौन था? तो राइट आंसर हो जाएगा इस प्रश्न के लिए संविधान सभा को संबोधित करने वाला अंतिम British governor general Lord Mountbatten, option number B प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। राइट आंसर है लॉर्ड माउंटबेटन इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। जिस जिसके भी गलत हुए हैं आंसर सही करते जाइए। जो भी चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करते जाइए। स्क्रीन पर जो क्वेश्चन है इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा? तो लॉर्ड माउंटबेटन। प्लीज शेयर करते चलो वीडियो की लिंक को, जो भी चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब करते चलिए। और अगला प्रश्न देखते हैं क्या पूछा गया है। ये रहा स्क्रीन पर। प्रकाश की गति किसमें अधिकतम होती है? क्या उत्तर होगा बतलाइए। प्रकाश की गति अधिकतम किसमें होती है? राइट आंसर क्या है इस प्रश्न के लिए बतलाइए। प्रकाश की गति अधिकतम किसमें होती है? राइट आंसर क्या है इस प्रश्न के लिए बतलाइए। चलिए देखते हैं यहाँ पर सही उत्तर क्या हो जाएगा। Right answer for this question. तो प्रकाश की गति अधिकतम किसमें होती है? सही उत्तर क्या हो जाएगा? राइट आंसर इस प्रश्न के लिए चलिए देखते हैं। तो यहाँ पर सही उत्तर हो जाएगा वैक्यूम में, निर्वात में, वैक्यूम में इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। Very good Anurag Singh, Shubham Singh Rajput, Pooja Mittal, Anil Kumar, Ankit Kumar, very good. Next question देखते हैं। अगला प्रश्न ये रहा स्क्रीन पर। यदि वस्तु पर लगाया गया बल गति की दिशा के विपरीत दिशा में है तो वस्तु की गति कैसी होगी? क्या उत्तर होगा बतलाइए। शेयर करते जाइए, वीडियो की लिंक को शेयर करते जाइए, वीडियो की लिंक को शेयर करते जाइए। चैंपियंस जो भी चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब करते जाइए। तो यहाँ पर सही उत्तर क्या हो जाएगा? जी हाँ जी, राइट आंसर क्या है इस प्रश्न के लिए? चलिए देखते हैं यहाँ पर सही उत्तर क्या हो जाएगा। तो सही उत्तर है इस प्रश्न के लिए राइट आंसर है यदि वस्तु पर लगाया गया बल जो है, यदि वस्तु पर लगाया गया बल गति की दिशा की विपरीत दिशा में है तो वस्तु की गति कैसी हो जाएगी? तो राइट आंसर हो जाएगा वस्तु की गति जो है घट जाएगी। राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा, वस्तु की गति घट जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला प्रश्न ये रहा स्क्रीन पर, क्वेश्चन है आपके सामने। ट्यूबलाइट में इस्तेमाल किया जाने वाला चोक मूल रूप से, ट्यूबलाइट में इस्तेमाल किया जाने वाला चोक मूल रूप से किसका क्या होता है? राइट आंसर क्या है बतलाइए। <clears throat> ट्यूबलाइट में इस्तेमाल किए जाने वाला चोक मूल रूप से क्या होता है? राइट आंसर क्या है इस प्रश्न के लिए बतलाइए। हाँ जी, राइट आंसर क्या है इस प्रश्न के लिए? ट्यूबलाइट में इस्तेमाल किया जाने वाला जो चोक होता है वो मूल रूप से क्या होता है? राइट आंसर क्या है इस प्रश्न के लिए बतलाइए। चलिए देखते हैं यहाँ पर सही उत्तर क्या हो जाएगा। तो राइट आंसर है ट्यूबलाइट में इस्तेमाल किया जाने वाला चोक जो है ये क्या होता है एक प्रकार का, सभी दोस्तों को हैप्पी न्यू ईयर। भैया वीडियो को शेयर करते चलो। इंडक्टर होता है, ऑप्शन नंबर ए इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा, एंड इंडक्टर इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। चैंपियंस प्लीज लाइक करते चलो, शेयर करते चलो, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करते चलो। क्या उत्तर होगा बतलाइए। अगला प्रश्न देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन अपने संदेश के प्रचार के लिए हिंदी का उपयोग करने वाला पहला भक्ति मार्ग का संघ था, संत था? राइट आंसर क्या है? कौन भक्ति मार्गिक संघ थे, संत थे जो हिंदी का उपयोग करते थे? राइट आंसर क्या है इस प्रश्न के लिए बतलाइए। भक्ति मार्ग के संघ थे, संत थे, कौन थे बताइए। बहुत अच्छे जी, बहुत अच्छे, वेरी गुड। राइट आंसर क्या है? चलिए तो यहां पर सही उत्तर क्या हो जाएगा? ये थे Ramanand ji, option number C इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। रामानंद जी इस प्रश्न के लिए राइट आंसर है। भक्ति मार्ग के संत थे और इन्होंने अपनी संदेश को प्रचार करने के लिए हिंदी भाषा का प्रयोग किया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अनुसूचित अल्पसंख्यक समुदायों से संबंधित मुद्दों पर अधिक केंद्रित दृष्टिकोण सुनिश्चित करने के लिए अल्पसंख्यक मामलों के मंत्रालय को किस वर्ष में गठित किया गया था? कब बना था अल्पसंख्यक मामलों का मंत्रालय? राइट आंसर क्या है इस प्रश्न के लिए? अल्पसंख्यक मामलों का मंत्रालय जो है कब बना था बतलाइए। हाँ जी, कबीरदास जी के गुरु। क्या उत्तर हो जाएगा इस प्रश्न के लिए बतलाइए। राइट आंसर क्या है? तो यहां पर सही उत्तर क्या हो जाएगा? बहुत अच्छे जी, बहुत अच्छे, वेरी गुड। तो यहां पर सही उत्तर क्या हो जाएगा? राइट आंसर इस प्रश्न के लिए हैप्पी न्यू ईयर जी, हैप्पी न्यू ईयर सभी को हैप्पी न्यू ईयर। 2006 में आया था, ऑप्शन नंबर सी।
2006 में बना था ये। कब बना था? 2006 में बना था। राइट आंसर हो जाएगा इस प्रश्न के लिए 2006 इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। प्लीज शेयर करते जाइए दोस्तों वीडियो की लिंक को, अपने ग्रुप में दोस्तों के साथ में वीडियो की लिंक शेयर करते जाइए, लाइक करते जाइए, चैनल पर नए तो सब्सक्राइब करते जाइए। अगला प्रश्न देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सी रिट को व्यक्तिगत स्वतंत्रता को एक बुलवर्क के रूप में प्रयोग किया जाता है? राइट आंसर क्या है बतलाइए, क्या उत्तर होगा बतलाइए। बहुत अच्छे सभी, हाँ जी, कौन सी है ये रिट? राइट आंसर क्या है इस प्रश्न के लिए बतलाइए। कौन सी रिट को बुलवॉर्क के रूप में प्रयोग करते हैं? तो सही उत्तर क्या हो जाएगा इस प्रश्न के लिए? तो यहां पर सही उत्तर हो जाएगा यह है बंदी प्रत्यक्षीकरण। कौन सी है? बंदी प्रत्यक्षीकरण इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर बी इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। राइट आंसर है बंदी प्रत्यक्षीकरण सही उत्तर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, भारतीय अर्थव्यवस्था के लिए विकास की हिंदू, हिंदू दर शब्द किसने गढ़ा? मतलब भारतीय अर्थव्यवस्था के विकास के लिए विकास की हिंदू दर, हिंदू रेट ऑफ ग्रोथ, ये शब्द किसने दिया? राइट आंसर क्या है इस प्रश्न के लिए सभी बताएंगे। क्या उत्तर हो जाएगा इस प्रश्न के लिए? विकास के लिए हिंदू दर ये शब्द किसने गढ़ा? राइट आंसर क्या है इस प्रश्न के लिए बतलाइए जी, क्या उत्तर हो जाएगा इस प्रश्न के लिए बतलाइए। चलिए देखते हैं राइट आंसर क्या है इस प्रश्न के लिए। तो विकास के लिए हिंदू दर ये शब्द जो है ये किसने गढ़ा? राइट आंसर हो जाएगा राजकृष्णा। ऑप्शन नंबर सी इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। राजकृष्णा इस प्रश्न के लिए सही उत्तर है। Right answer for this question इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा राजकृष्णा इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, प्रत्यावर्ती धारा को एक धारा में बदलने के लिए किस उपकरण का प्रयोग करते हैं, उसका नाम क्या है? आपको बताना है। Alternating current to direct current, AC को डीसी में बदलने के लिए किस उपकरण का प्रयोग करते हैं? Chandan, R double K, Rohit mission, NTPC, Ramesh Yadav, Mohammad Ehsan, Anurag Singh, Riya Sharma. क्या उत्तर हो जाएगा इस प्रश्न के लिए? प्रत्यावर्ती धारा को दिष्ट धारा में बदलने के लिए, एसी को डीसी में बदलने के लिए किसका प्रयोग करते हैं? क्या उत्तर हो जाएगा इस प्रश्न के लिए बतलाइए। एसी को डीसी में बदलने के लिए किसका प्रयोग करते हैं? सही उत्तर क्या है इस प्रश्न के लिए बतलाइए। तो यहां पर सही उत्तर क्या हो जाएगा?
हम्म तो यहाँ पर सही उत्तर हो जाएगा राइट आंसर इस प्रश्न के लिए। तो एसी को डीसी में बदलने के लिए किसका प्रयोग करते हैं? तो यहाँ पर सही उत्तर हो जाएगा एसी को डीसी में बदलने के लिए आप प्रयोग करते हैं रेक्टिफायर का। किसका? रेक्टिफायर का। ऑप्शन नंबर सी इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। राइट आंसर है रेक्टिफायर का प्रयोग करते हैं, सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, अगला प्रश्न। अशोक ने अपने बेटे महेंद्र को बौद्ध मिशनरी के रूप में कहां भेजा था? राइट आंसर क्या है इस प्रश्न के लिए बतलाइए। अशोक ने अपने बेटे को बौद्ध मिशनरी के रूप में कहां पर भेजा था? राइट आंसर क्या है इस प्रश्न के लिए सभी बताएंगे, कोशिश करिए आंसर दीजिए। राइट आंसर क्या है इस प्रश्न के लिए? जो भी चैनल पर नए हैं चैनल सब्सक्राइब करते जाइए, बेल आइकन ऑन करते जाइए। स्क्रीन पर जो क्वेश्चन है इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा, राइट आंसर क्या है, कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है। क्या उत्तर होगा इस प्रश्न के लिए बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो यहां पर सही उत्तर क्या हो जाएगा? तो यहां पर सही उत्तर हो जाएगा अशोक ने अपने बेटे महेंद्र को बौद्ध मिशनरी के रूप में कहां पर भेजा था? तो ये भेजा था उसने Ceylon, Sri Lanka. Option number right answer है ए इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा श्रीलंका, सिलोन। श्रीलंका का पुराना नाम था सिलोन। राइट आंसर हो जाएगा श्रीलंका या सिलोन इस प्रश्न के लिए सही उत्तर है। जिस जिसके भी गलत हुए हैं सही कर लीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नंद के ऊपर चंद्रगुप्त मौर्य की विजय का वर्णन करने वाला संस्कृत नाटक कौन सा है? नंद वंश के राजा के ऊपर चंद्रगुप्त मौर्य के विजय करने का कौन सा राइट आंसर क्या है इस प्रश्न के लिए बतलाइए। हाँ जी, कोशिश करिए आंसर दीजिए। राइट आंसर क्या है इस प्रश्न के लिए? तो यहां पर सही उत्तर क्या हो जाएगा? हम्म सोचिए समझिए आंसर दीजिए। राइट आंसर क्या है इस प्रश्न के लिए बतलाइए। तो यहां पर सही उत्तर क्या हो जाएगा? चंद्रगुप्त मौर्य ने जो नंद वंश के राजा के ऊपर विजय प्राप्त की थी उसके बारे में जानकारी हमें कहां से मिलती है? राइट आंसर क्या है इस प्रश्न के लिए बतलाइए। तो यहां पर सही उत्तर क्या हो जाएगा? राइट आंसर चलिए देखते हैं। तो यहां पर सही उत्तर हो जाएगा नंद वंश के ऊपर चंद्रगुप्त मौर्य की विजय के बारे में हमें जानकारी मुद्रा राक्षस से मिलती है। ऑप्शन नंबर मुद्रा राक्षसा इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। राइट आंसर है मुद्रा राक्षस प्रश्न का सही उत्तर है। जिसके भी आंसर गलत हो रहे हैं आंसर सही करते जाइए। राइट आंसर क्या हो जाएगा? मुद्रा राक्षस इस प्रश्न के लिए सही उत्तर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला प्रश्न ये रहा स्क्रीन पर क्वेश्चन है आपके सामने।
भारत में नहरों का सबसे बड़ा नेटवर्क बनाने के लिए प्रतिष्ठित दिल्ली के सुल्तान कौन था? मतलब वो कौन सा सुल्तान था जिसने नहरों का नेटवर्क सबसे ज़्यादा बनाया? प्रतिष्ठित सुल्तान दिल्ली का कौन सा था जिसने नहरों का? राइट आंसर क्या है इस प्रश्न के लिए बतलाइए। सोचिए, समझिए, आंसर दीजिए। राइट आंसर क्या है इस प्रश्न के लिए बतलाइए। बहुत अच्छे, वेरी गुड जी, वेरी गुड। जिस जिसके भी गलत हो रहे हैं अपने अपने आंसर सही करते जाइए, आराम से पढ़ाई करो, कोई दिक्कत नहीं है, हड़बड़ाने की ज़रूरत नहीं है। जहां आपको ज़रूरत हो वहां पर आप अपनी <clears throat> जो है बुद्धिमत्ता दिखाइए। स्क्रीन पर जो क्वेश्चन है इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा? राइट आंसर इस प्रश्न के लिए, तो यहाँ पर सही उत्तर हो जाएगा आपका। तो कौन सा वो दिल्ली का सुल्तान था? राइट आंसर क्या हो जाएगा? Firoz Shah Tughlaq, option number C इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। फिरोज शाह तुगलक इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। राइट आंसर है फिरोज शाह तुगलक इस प्रश्न के लिए सही उत्तर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला प्रश्न, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के तहत भारत के राष्ट्रपति को किसी भी विधेयक पर अपनी सहमति वापस लेने की शक्तियां प्राप्त हैं? राइट आंसर क्या है इस प्रश्न के लिए बतलाइए। स्क्रीन पर जो क्वेश्चन है इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा? राइट आंसर क्या है कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए। जी हाँ, क्वेश्चंस को पढ़ते जाइए, अच्छी तरीके से देखते जाइए। जो नहीं बन रहे हैं वेट करिए, आंसर जब मैं बताऊंगा तो याद कर लीजिए, और जो बन रहे हैं उनके आंसर देते जाइए। क्या उत्तर हो जाएगा इस प्रश्न के लिए बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो यहाँ पर सही उत्तर क्या हो जाएगा? राइट आंसर इस प्रश्न के लिए। तो क्वेश्चन आपसे पूछा गया, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के तहत भारत के राष्ट्रपति को किसी भी विधेयक पर अपनी सहमति वापस लेने की शक्तियां प्राप्त हैं? तो कौन सा अनुच्छेद है ये? राइट आंसर क्या हो जाएगा इस प्रश्न के लिए? अभी भी बहुत लोगों के आंसर गलत आ रहे हैं, तो ये आप सही करिए। तो यहाँ पर सही उत्तर हो जाएगा, ये अनुच्छेद है 111। कौन सा अनुच्छेद है ये? 111, ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर सही उत्तर हो जाएगा। अनुच्छेद 111 में ये जानकारी मिलती है। जिन जिनके भी गलत हुए हैं आंसर अपने सही कर लीजिए, और प्लीज़ शेयर करते चलो यार वीडियो को। गिनती के आप लोग स्टूडेंट हो, अगर आप वीडियो को शेयर नहीं करोगे तो फिर कौन करेगा हैं। अगला प्रश्न देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा राज्य तीन तरफ से बांग्लादेश से घिरा हुआ है? कौन सा वो राज्य है जो तीन तरफ से बांग्लादेश से घिरा हुआ है? राइट आंसर क्या है इस प्रश्न के लिए बतलाइए। हम्म, टाइम टेबल डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी है और कमेंट बॉक्स में भी है। कौन सा वो राज्य है जो तीन तरफ से बांग्लादेश से घिरा हुआ है? राइट आंसर क्या है इस प्रश्न के लिए बतलाइए। तीन तरफ से बांग्लादेश से कौन सा राज्य घिरा हुआ है? राइट आंसर क्या है इस प्रश्न के लिए सभी बताएंगे।
चलिए देखते हैं। तो यहाँ पर सही उत्तर हो जाएगा तीन तरफ से बांग्लादेश से घिरा हुआ राज्य, इसमें से तीन से त्रिपुरा, ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर सही उत्तर हो जाएगा, तीन त्रिपुरा राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, अगला प्रश्न ये रहा स्क्रीन पर। ये जिसके भी गलत हो रहे हैं आंसर सही करते जाइए। बलवंत मार्को, स्नेहा मौर्य, कुछ ओके जी okay, Shubham, Manish, Harpal, Rohit, Anil, very good. Next question देखते हैं, मेघालय टाइगर रिजर्व किस राज्य में स्थित है? क्या उत्तर हो जाएगा इस प्रश्न के लिए बतलाइए। तो ये तो आपने देख ही लिया है, मेघालय टाइगर रिजर्व किस राज्य में स्थित है। तो मेघालय टाइगर रिजर्व नहीं, मेलघाट, माफ करिएगा, Melghat, sorry, Melghat tiger reserve किस राज्य में है? राइट आंसर क्या है इस प्रश्न के लिए बतलाइए। मेलघाट टाइगर रिजर्व किस जगह पर है? तो यहाँ पर सही उत्तर हो जाएगा महाराष्ट्र में है, ऑप्शन नंबर डी इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। महाराष्ट्र में स्थित है ये Melghat tiger reserve. Next question देखते हैं, अगला प्रश्न देखते हैं। अगले प्रश्न में क्या पूछा गया है, ये रहा क्वेश्चन स्क्रीन पर। चंबल नदी के किनारे कौन सा शहर इनमें से स्थित है बताओ। चंबल नदी के किनारे इनमें से कौन सा शहर स्थित है? राइट आंसर क्या है इस प्रश्न के लिए बतलाइए। हाँ जी बलवंत, राज्य नाम आते राज्य की स्थापना दिवस, ओके जो आज्ञा, जैसा आप कहो। स्क्रीन पर जो क्वेश्चन है इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा? राइट आंसर, हाँ जी, तो यहाँ पर सही उत्तर क्या हो जाएगा? Right answer for this question. तो चंबल नदी के किनारे इनमें से कौन सा है? तो सही उत्तर क्या हो जाएगा राइट आंसर इस प्रश्न के लिए? चलिए देखते हैं। तो यहाँ पर सही उत्तर हो जाएगा आपका कोटा, राइट आंसर है कोटा इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। कोटा जो है आपका चंबल नदी के किनारे स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, अगला प्रश्न ये रहा स्क्रीन पर, क्वेश्चन है आपके सामने। निम्नलिखित में से किस स्थान पर पानी का क्वथनांक सबसे कम होता है? राइट आंसर क्या है इस प्रश्न के लिए बतलाइए। कौन से स्थान पर पानी का क्वथनांक जो है सबसे कम होगा? राइट आंसर क्या है? स्क्रीन पर जो क्वेश्चन है इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा बतलाइए। हाँ जी, क्या उत्तर है इस प्रश्न के लिए बतलाइए। कौन से स्थान पर पानी का क्वथनांक जो है सबसे कम होगा? राइट आंसर क्या, मतलब जल्दी उबलने लगेगा पानी। क्वथनांक कम का मतलब क्या होता है? पानी जल्दी उबलने लगेगा। राइट आंसर क्या है इस प्रश्न के लिए बतलाइए।
तो यहाँ पर सही उत्तर क्या हो जाएगा? Right answer for this question, कौन से स्थान पर पानी का क्वथनांक सबसे कम होगा? तो माउंट एवरेस्ट, मतलब जितनी ऊंचाई बढ़ेगी उतना क्वथनांक कम होगा। तो राइट आंसर हो जाएगा माउंट एवरेस्ट। इस प्रश्न के लिए सही उत्तर है माउंट एवरेस्ट पर पानी का क्वथनांक जो है इन ऑप्शंस में से सबसे कम होगा, राइट आंसर हो जाएगा। दोस्तों शेयर करते चलो वीडियो को, लाइक करते चलो। आपसे सिर्फ लाइक और शेयर करने के लिए बोलते हैं, वो आप कर सकते हो जो कि फ्री है, उसमें आपका कुछ जाता नहीं है, फिर भी आप लाइक शेयर नहीं करते हो तो ये तो थोड़ा सा गलत बात है ना यार। अगला प्रश्न देखते हैं, एक रंगीन टीवी के उपयोग किए जाने वाले प्राथमिक रंग कौन से होते हैं? रंगीन टीवी जो होती है उसमें प्राथमिक रंग कौन से उपयोग किए जाते हैं? राइट आंसर क्या है इस प्रश्न के लिए बतलाइए। रंगीन टेलीविजन में कौन से प्राथमिक रंग जो हैं इस्तेमाल किए जाते हैं? राइट आंसर क्या है इस प्रश्न के लिए बतलाइए। वेरी गुड जी, वेरी गुड। तो यहाँ पर सही उत्तर क्या हो जाएगा? राइट आंसर क्या है? रंगीन टीवी में कौन से प्राथमिक रंग इस्तेमाल किए जाते हैं? राइट आंसर क्या है इस प्रश्न के लिए बतलाइए। चलिए देखते हैं। हाँ जी, रोहित मिशन, आशीष, एसआई, बलवंत, रोहित प्रभा, पनवार, पवार, रोहित पवार, अरविंद कुमार, हाँ लाल, हरा और नीला प्राथमिक रंग जो होते हैं वही ब्लू, ग्रीन, रेड। इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा blue, green, red, option number C इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। जो प्राथमिक रंग हैं वही उपयोग किए जाते हैं, राइट आंसर हो जाएगा इस प्रश्न के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से प्लास्टिक मनी किसे कहते हैं बतलाइए। निम्नलिखित में से प्लास्टिक मनी जो है किसे कहते हैं? राइट आंसर क्या है इस प्रश्न के लिए बतलाइए। प्लास्टिक मनी किसे कहा जाता है? सही उत्तर क्या है इस प्रश्न के लिए बतलाइए। जो भी चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब करते जाइए। क्या उत्तर हो जाएगा? प्लास्टिक मनी जो है किसे कहा जाता है? राइट आंसर क्या है इस प्रश्न के लिए? चलिए देखते हैं यहाँ पर सही उत्तर क्या हो जाएगा। तो प्लास्टिक मनी किसे कहते हैं? मनीष, पूजा शर्मा जी, दीक्षांत गुज्जर। प्लास्टिक मनी दोनों होगी ना, एक का एक होगी, डेबिट और क्रेडिट कार्ड दोनों। यहाँ पर क्रेडिट कार्ड और डेबिट कार्ड दोनों ही प्लास्टिक मनी कहलाएगी। राइट आंसर हो जाएगा, दोनों ही तो कार्ड होते हैं ना, तो ये दोनों ही प्लास्टिक मनी कहलाती हैं। राइट आंसर है option number both are right इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, माचिस की टिप पर किस पदार्थ का उपयोग किया जाता है? जो माचिस की तीली रहती है ना, उसमें सबसे ऊपर किस पदार्थ का उपयोग करते हैं? प्रणाम प्रणाम कुशवाहा जी, प्रणाम। खुश रहिए, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए। कृपया कर वीडियो को शेयर करते जाइए सभी और लाइक करते जाइए सभी। स्क्रीन पर जो क्वेश्चन है इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा?
राइट आंसर क्या है बताइए। क्वेश्चन स्क्रीन पर है आपके सामने। माचिस की जो तीली होती है उसके टिप पर सबसे ऊपर क्या रहता है? राइट आंसर क्या है इस प्रश्न के लिए बतलाइए। चलिए देखते हैं यहाँ पर सही उत्तर क्या हो जाएगा। तो जो माचिस की टिप टिप रहती है उसमें सबसे ऊपर क्या रहता है? फास्फोरस रहता है। क्या रहता है? फास्फोरस। ऑप्शन नंबर डी इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा, फास्फोरस रहता है राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन सी एक नोबल गैस नहीं है बताइए। कौन सी एक नोबल गैस नहीं है? राइट आंसर क्या है इस प्रश्न के लिए बतलाइए। कौन सी नोबल गैस नहीं है? राइट आंसर क्या है इस प्रश्न के लिए बतलाइए। इनमें से कौन सी नोबल गैस नहीं है? राइट आंसर क्या है इस प्रश्न के लिए बतलाइए। इनमें से कौन सी नोबल गैस नहीं है? राइट आंसर क्या है इस प्रश्न के लिए बतलाइए। जो भी चैनल पर नए सब्सक्राइब करते जाइएगा। तो यहाँ पर सही उत्तर हो जाएगा Rohit mission, NTPC, R double K, Jyoti Kumar, Manish, very good. Right answer हो जाएगा नोबल गैस कौन सी नहीं है? अरे नॉर्मल सी बात है, नोबल गैस सिलिकॉन नहीं है, सिलिकॉन गैस है, हद है। हम्म हाँ, बाल गोविंद बना देंगे एक ही में। तो यहाँ पर सही उत्तर हो जाएगा। राइट आंसर क्या है इस प्रश्न के लिए? तो सही उत्तर हो जाएगा आपका सिलिकॉन। कहाँ दिमाग, कहाँ ध्यान, कहाँ है आप लोगों का? कोई मतलब विशेष कहीं पर है, कहीं पर विशेष ध्यान है क्या? अगला प्रश्न देखते हैं। एकदम आसान क्वेश्चन का इतना टिपिकल आंसर दे रहे हो। अगला प्रश्न देखते हैं। क्वेश्चन है, धान के खेत में पानी फर्न जिसे हरी खाद के रूप में उपयोग किया जाता है उसे क्या कहते हैं? राइट आंसर क्या है बतलाइए। धान के खेत में पानी फर्न जिसे हरी घास के रूप में उपयोग करते हैं उसे क्या कहते हैं? राइट आंसर क्या है इस प्रश्न के लिए बतलाइए। सही उत्तर कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है, बताइए। तो यहां पर सही उत्तर क्या हो जाएगा? उसे क्या कहते हैं?
तो यहाँ पर सही उत्तर क्या हो जाएगा? तो यहाँ पर सही उत्तर हो जाएगा, उसे कहते हैं एजोला। ऑप्शन नंबर डी इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। राइट आंसर है एजोला इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। राइट आंसर है इस प्रश्न के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला प्रश्न, कौन सा विदेशी देश अंडमान द्वीप के सबसे नजदीक है? क्या उत्तर होगा बतलाइए राइट आंसर। तो यहाँ पर सही उत्तर क्या हो जाएगा? राइट आंसर क्या है इस प्रश्न के लिए? तो विदेशी अंडमान द्वीप के सबसे नजदीक है, तो सही उत्तर हो जाएगा अंडमान द्वीप के सबसे नजदीक इनमें से क्या है? तो सही उत्तर हो जाएगा अंडमान द्वीप के सबसे नजदीक है Myanmar. Option number right answer क्या है? म्यांमार इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा, राइट आंसर। जी आपको भी शुभकामनाएं, आपको भी शुभकामनाएं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, सत्यमेव जयते शब्द कहां से लिया गया है बतलाइए। सत्यमेव जयते शब्द कहां से लिया गया है? राइट आंसर क्या है इस प्रश्न के लिए बतलाइए। सत्यमेव जयते शब्द जो है ये कहां से लिया गया है? राइट आंसर क्या है इस प्रश्न के लिए सभी बताएंगे, कोशिश करिए आंसर दीजिए। सत्यमेव जयते शब्द कहां से लिया गया है? राइट आंसर क्या है इस प्रश्न के लिए? तो सत्यमेव जयते लिया गया है मुंडकोपनिषद से। किससे? मुंडकोपनिषद इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। प्लीज दोस्तों वीडियो की लिंक शेयर करते जाइए अपने अपने ग्रुप में दोस्तों के लिए। जो भी चैनल पर नए हैं चैनल सब्सक्राइब करते जाएं, बेल आइकन ऑन करते जाइए। स्क्रीन पर जो क्वेश्चन है इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा, राइट आंसर क्या है सभी बताएंगे। तो सत्यमेव जयते कहाँ से लिया गया है? तो ये लिया गया है आपका मुंडकोपनिषद से। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला प्रश्न ये रहा स्क्रीन पर क्वेश्चन है आपके सामने। वेरी गुड जी, वेरी गुड। हाँ जी, अगला क्वेश्चन देखते हैं। स्वर्ण मंदिर दाम्बुला कहां पर है बतलाइए। राइट आंसर क्या है बतलाइए।
कहां पर है दाम्बुला? राइट आंसर क्या है इस प्रश्न के लिए? स्क्रीन पर जो क्वेश्चन है इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा? तो दाम्बुला कहां पर है? तो यह है आपका श्रीलंका में। ऑप्शन नंबर श्रीलंका इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा, राइट आंसर है। हैप्पी न्यू ईयर जी, happy new year. Next question देखते हैं, अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से किस नदी को सॉरो ऑफ बंगाल के नाम से जाना जाता है? बंगाल का शोक कौन सी नदी कहलाती है? राइट आंसर क्या है इस प्रश्न के लिए बतलाइए। राइट आंसर क्या है इस प्रश्न के लिए सभी बताएंगे। Right answer for this question. जी हाँ जी, तो यहां पर सही उत्तर क्या हो जाएगा? राइट आंसर क्या है? तो यहां पर सही उत्तर हो जाएगा, राइट आंसर है इस प्रश्न के लिए। हम्म, तो दामोदर नदी को कहते हैं किसको? ऑप्शन नंबर सी इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा, राइट आंसर है दामोदर नदी इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा, राइट आंसर है इस प्रश्न के लिए। वेरी गुड जी, वेरी गुड। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, अगला प्रश्न ये रहा स्क्रीन पर क्वेश्चन है आपके सामने। वाई आई एम हिंदू ये पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई है? वाई आई एम हिंदू ये पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई है? दोस्तों प्लीज वीडियो को लाइक करते चलो, शेयर करते चलो, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करते चलो। स्क्रीन पर जो क्वेश्चन है इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा सभी बताएंगे। वाई आई एम हिंदू ये पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई है, क्या उत्तर हो जाएगा इस प्रश्न के लिए बतलाइए। तो यहां पर सही उत्तर क्या हो जाएगा, राइट आंसर इस प्रश्न के लिए, तो ये पुस्तक शशि थरूर ने लिखी है। ऑप्शन नंबर सी इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा, शशि थरूर इस प्रश्न के लिए सही उत्तर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, भारत में कितने पारिस्थितिकी हॉटस्पॉट हैं? भारत में कितने पारिस्थितिकी हॉटस्पॉट हैं? सही उत्तर क्या हो जाएगा इस प्रश्न के लिए बतलाइए। भारत में कितने पारिस्थितिकी हॉटस्पॉट हैं? राइट आंसर क्या है इस प्रश्न के लिए बतलाइए।
तो यहाँ पर सही उत्तर क्या हो जाएगा? राइट आंसर इस प्रश्न के लिए सही उत्तर कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है। तो यहाँ पर सही उत्तर क्या हो जाएगा? भारत में कितने पारिस्थितिकी हॉटस्पॉट हैं? तो यहाँ पर सही उत्तर हो जाएगा भारत में जो है पारिस्थितिकी हॉटस्पॉट्स की संख्या चार है। ऑप्शन नंबर मतलब सी ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। राइट आंसर है भारत में पारिस्थितिकी हॉटस्पॉट जो हैं चार हैं, सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, अगला प्रश्न ये रहा स्क्रीन पर। भारतीय विदेशी व्यापार संस्थान का मुख्यालय कहां पर है बतलाइए। भारतीय विदेशी व्यापार संस्थान का मुख्यालय कहां पर है? क्या उत्तर हो जाएगा इस प्रश्न के लिए बतलाइए। वेरी गुड जी, वेरी गुड। राइट आंसर क्या है इस प्रश्न के लिए? तो यहां पर सही उत्तर क्या है? भारतीय विदेशी व्यापार संस्थान का मुख्यालय कहां पर है? क्या उत्तर हो जाएगा इस प्रश्न के लिए बतलाइए। तो यहां पर सही उत्तर क्या हो जाएगा? Right answer for this question. व्यापारी व्यापार संस्थान का मुख्यालय कहां पर है? तो व्यापार संस्थान का मुख्यालय जो है भारत का नई दिल्ली में है। ऑप्शन नंबर ए इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। राइट आंसर है नई दिल्ली इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। भारत का व्यापार संस्थान का मुख्यालय कहां पर है? नई दिल्ली में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, अगला प्रश्न ये रहा स्क्रीन पर। जोजिला दर्रा निम्नलिखित में से किन दो जगहों को जोड़ता है बतलाइए। जोजिला दर्रा जो है किन दो जगहों को जोड़ता है? राइट आंसर क्या है इस प्रश्न के लिए बतलाइए। जोजिला दर्रा किन दो जगहों को जोड़ता है? राइट आंसर क्या है इस प्रश्न के लिए बतलाइए। वेरी गुड जी, वेरी गुड। तो यहां पर सही उत्तर क्या हो जाएगा? जोजिला दर्रा किन दो जगहों को जोड़ता है? राइट आंसर क्या है? तो यहां पर सही उत्तर हो जाएगा जोजिला दर्रा जो है किस किस जगह को जोड़ता है? तो ये जोड़ता है श्रीनगर और लेह को। ऑप्शन नंबर ए यहां पर सही उत्तर हो जाएगा। राइट आंसर है श्रीनगर और लेह इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। जोजिला दर्रा जो है श्रीनगर और लेह को जोड़ता है, राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, अगला प्रश्न। निम्नलिखित में से किसे प्रेस का मुक्तिदाता के रूप में जाना जाता है बतलाइए। प्रेस का मुक्तिदाता किसे कहा जाता है? राइट आंसर क्या है इस प्रश्न के लिए बतलाइए। प्रेस का मुक्तिदाता किसे कहा जाता है? राइट आंसर क्या है इस प्रश्न के लिए बतलाइए। प्रेस का मुक्तिदाता किसे कहते हैं? राइट आंसर क्या है इस प्रश्न के लिए बतलाइए।
चलिए देखते हैं। तो यहाँ पर सही उत्तर क्या हो जाएगा? राइट आंसर इस प्रश्न के लिए, प्रेस का मुक्तिदाता किसे कहा जाता है? Right answer for this question. चलिए देखते हैं। तो यहाँ पर सही उत्तर हो जाएगा, वेरी गुड जी, प्रेस का मुक्तिदाता कहा जाता है सर चार्ल्स मैटकॉफ को। किसको? Sir Charles Metcalfe. Option number C इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। राइट आंसर है इस प्रश्न के लिए सर चार्ल्स मैटकॉफ को कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, अगला प्रश्न देखते हैं। अगले प्रश्न में क्या पूछा गया है, ये रहा स्क्रीन पर क्वेश्चन। हम्म हम्म अगला क्वेश्चन है, मुंडनथुराई वन्यजीव अभ्यारण्य किस राज्य में है? बतलाइए। मुंडनथुराई वन्यजीव अभ्यारण्य किस राज्य में है? सही उत्तर क्या है इस प्रश्न के लिए बतलाइए। मुंडनथुराई वन्यजीव अभ्यारण्य किस राज्य में है? राइट आंसर क्या है इस प्रश्न के लिए बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो यहां पर सही उत्तर क्या हो जाएगा? सही उत्तर है आपका मुंडनथुराई वन्यजीव अभ्यारण्य कहां पर है? तो यह है आपका तमिलनाडु में। कहां पर है? ऑप्शन नंबर बी इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। राइट आंसर है तमिलनाडु इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। जिस जिसके भी गलत हो रहे हैं आंसर अपने अपने सही करते जाइए। जो भी चैनल पर नए हैं चैनल सब्सक्राइब करते जाएं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला प्रश्न ये रहा स्क्रीन पर। भारत में छवि बुद्ध की पूजा की अवधि के दौरान, बुद्ध की पूजा जो है भारत में छवि यानी कि मूर्ति पूजा किस दौरान शुरू हुई? राइट आंसर क्या है इस प्रश्न के लिए बतलाइए। क्या उत्तर हो जाएगा इस प्रश्न के लिए? राइट आंसर क्या है इस प्रश्न के लिए सभी बताएंगे। दोस्तों प्लीज शेयर करते जाइए वीडियो की लिंक को, और भी दोस्तों को जोड़ते जाइए। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करते जाइए। टाइम टेबल हम आपको कमेंट बॉक्स में भेज ही रहे हैं, आप देख पा रहे होंगे टाइम टेबल। प्लीज शेयर करते जाइए वीडियो की लिंक को। तो यहाँ पर सही उत्तर क्या हो जाएगा राइट आंसर इस प्रश्न के लिए? चलिए देखते हैं। तो ये पूजा कब शुरू हुई थी? राइट आंसर हो जाएगा कुषाण वंश के समय में। ऑप्शन नंबर सी इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा कुषाण काल में। इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा, राइट आंसर है कुषाण काल इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। राइट आंसर है इस प्रश्न के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला प्रश्न ये रहा स्क्रीन पर। वेरी गुड जी, वेरी गुड। अगला क्वेश्चन देखते हैं हम। क्वांटम सिद्धांत की नींव के प्रतिपादक, मतलब क्वांटम सिद्धांत किसने दिया? क्या उत्तर हो जाएगा इस प्रश्न के लिए बतलाइए। क्वांटम सिद्धांत किसने दिया? राइट आंसर क्या है इस प्रश्न के लिए बतलाइए।
हम्म तो यहां पर सही उत्तर क्या हो जाएगा? क्वांटम सिद्धांत किसने दिया? राइट आंसर क्या है इस प्रश्न के लिए? चलिए देखते हैं। तो यहां पर सही उत्तर क्या हो जाएगा? क्वांटम सिद्धांत। वेरी गुड जी, वेरी गुड। तो यहां पर सही उत्तर हो जाएगा, ये दिया मैक्स प्लांक ने। ऑप्शन नंबर ए इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। राइट आंसर है मैक्स प्लांक इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन सी नदी रिफ्ट घाटी के माध्यम से बहती है? क्या उत्तर हो जाएगा? ये तो क्वेश्चन आपसे बन जाएगा। निम्न में से कौन सी नदी रिफ्ट घाटी के माध्यम से बहती है? क्या उत्तर हो जाएगा इस प्रश्न के लिए बतलाइए। ये तो क्वेश्चन बनना चाहिए आपसे, रिफ्ट घाटी के माध्यम से कौन सी नदी बहती है? राइट आंसर क्या है इस प्रश्न के लिए? चलिए देखते हैं। तो यहाँ पर सही उत्तर हो जाएगा रिफ्ट घाटी के माध्यम से कौन सी नदी बहती है, इनमें से सही उत्तर क्या हो जाएगा? तो नर्मदा, ताप्ती, ये सब जो हैं रिफ्ट घाटी के माध्यम से बहने वाली नदियां हैं। ऑप्शन नंबर बी यहां पर सही उत्तर हो जाएगा, राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला प्रश्न ये रहा स्क्रीन पर, क्वेश्चन है आपके सामने जी। अगला प्रश्न देखते हैं। एड्स के कारण वायरस की पहचान, एड्स के वायरस की पहचान, एड्स के वायरस की पहचान कब हुई? क्या उत्तर हो जाएगा इस प्रश्न के लिए बतलाइए। एड्स के वायरस की पहचान जो है कब हुई? क्या उत्तर हो जाएगा इस प्रश्न के लिए बतलाइए। हाँ जी, राइट आंसर क्या है इस प्रश्न के लिए बतलाइए। एड्स के वायरस की पहचान कब हुई? राइट आंसर क्या है इस प्रश्न के लिए बतलाना है। तो यहां पर सही उत्तर क्या हो जाएगा? तो ये उन्नीस सौ तिरासी, ऑप्शन नंबर सी इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। उन्नीस सौ तिरासी में ये पहचान हुई। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। किस आर्थिक प्रणाली में उत्पादित वस्तुओं को लोगों के समक्ष उनकी आवश्यकता के आधार पर नहीं बल्कि खरीदने की क्षमता के आधार पर वितरित किया जाता है? राइट आंसर क्या है इस प्रश्न के लिए बतलाइए। क्या उत्तर होगा इस प्रश्न के लिए बतलाइए। राइट आंसर क्या है? जी हाँ, तो यहां पर सही उत्तर क्या हो जाएगा? वेरी गुड जी, वेरी गुड। क्या उत्तर होगा इस प्रश्न के लिए सभी बताएंगे। राइट आंसर क्या है इस प्रश्न के लिए सभी बताएंगे। वेरी गुड जी, वेरी गुड।
चलिए देखते हैं। तो यहां पर सही उत्तर हो जाएगा पूंजीवादी अर्थव्यवस्था में, ऑप्शन नंबर पूंजीवादी अर्थव्यवस्था इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। राइट आंसर इस प्रश्न के लिए पूंजीवादी अर्थव्यवस्था इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला प्रश्न ये रहा स्क्रीन पर, क्वेश्चन है आपके सामने, क्या पूछा गया चलिए देख लेते हैं। जब किसी उत्पादक उत्पाद का लेवल जब किसी उत्पाद का केवल एक खरीदार और एक विक्रेता होता है तो इस स्थिति को क्या कहते हैं? जब किसी उत्पाद का केवल एक विक्रेता और एक खरीदार होता है तो इस स्थिति को क्या कहा जाता है? राइट आंसर क्या है इस प्रश्न के लिए बतलाइए। जी हाँ, तो यहां पर सही उत्तर क्या हो जाएगा? Right answer for this question, तो उसे क्या कहेंगे? Happy new year ji, happy new year. Right answer है उसे कहेंगे द्विपक्षीय एकाधिकार। ऑप्शन नंबर बी यहां पर सही उत्तर हो जाएगा, उसे कहेंगे द्विपक्षीय एकाधिकार। राइट आंसर हो जाएगा इस प्रश्न के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला प्रश्न ये रहा स्क्रीन पर, क्वेश्चन है आपके सामने। अगला प्रश्न देख लेते हैं। हम्म, अलमट्टी बांध निम्नलिखित में से किस नदी पर है बतलाइए। अलमट्टी बांध किस नदी पर स्थित है? राइट आंसर क्या है इस प्रश्न के लिए सभी बताएंगे। अलमट्टी बांध कहां पर है? स्क्रीन पर जो क्वेश्चन, इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा? तो अलमट्टी बांध जो है आपका ये है कृष्णा नदी पर। ऑप्शन नंबर ए इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। राइट आंसर है कृष्णा नदी पर स्थित है अलमट्टी बांध। राइट आंसर हो जाएगा इस प्रश्न के लिए सही उत्तर। स्क्रीन पर जो क्वेश्चन है इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा? हम्म, कृष्णा नदी। नेक्स्ट क्वेश्चन, दक्षिणी आल्प्स पर्वत श्रृंखला कहां पर स्थित है? क्या उत्तर हो जाएगा इस प्रश्न के लिए बतलाइए। दक्षिणी आल्प्स पर्वत श्रृंखला कहां पर स्थित है? क्या उत्तर हो जाएगा इस प्रश्न के लिए बतलाइए। दोस्तों प्लीज वीडियो को शेयर करते जाइए, लाइक करते जाइए, चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब जरूर कर लेना। क्लास रोज होती है, टाइम टेबल डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी है, कमेंट बॉक्स में भी है, सब जगह दे दिया मैंने टाइम टेबल। क्या उत्तर होगा बतलाइए। तो यहां पर सही उत्तर क्या हो जाएगा? जी हाँ, बहुत अच्छे, तो चलिए देखते हैं यहाँ पर सही उत्तर क्या हो जाएगा। राइट आंसर इस प्रश्न का सही उत्तर है आपका दक्षिणी आल्प्स पर्वत श्रृंखला कहाँ पर स्थित है? तो ये कहाँ पर स्थित है दक्षिणी आल्प्स पर्वत श्रृंखला इस प्रश्न के लिए? चलिए तो सही उत्तर हो जाएगा आपका दक्षिणी आल्प्स पर्वत श्रृंखला जो है ये, हाँ जी, तो यूरोप में है ये दक्षिणी आल्प्स पर्वत श्रृंखला जो है। हाँ जी, हम्म, नहीं नहीं, हाँ, ऑस्ट्रेलिया, ऑप्शन नंबर ए इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। ये पर्वत श्रृंखला जो है Australia, Switzerland, Monaco, France, Germany, इन सभी जगह फैली हुई है। ऑप्शन में ऑस्ट्रेलिया आंसर है, तो ऑस्ट्रेलिया इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा, राइट आंसर है। हाँ तो माता नहीं है तो फिर क्या करेंगे बताओ, हैं आगे भी तो बोलने तो दिया करो, हैं एकदम गर्दन पे तलवार रख के खड़े रहते हो कि जहां हमने कुछ बोला तो तुरंत घिस दो, है ना। स्क्रीन पर जो क्वेश्चन, इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा? गुड मॉर्निंग सर, लेट हो गए जैन साहब सर, रात में पार्टी चल रही थी तो थोड़ा सा देर तक चल गई, सुबह साढ़े चार बजे तक। अच्छा बहुत बढ़िया, करो पार्टी करो, तुम ही लोग के दिन है, अपने नवरात्रि से शुरू होंगे नए साल, तुम लोग का अभी से नया साल, बहुत अच्छे। चैत्र के नवरात्रि, फर्स्ट न्यू ईयर। स्क्रीन पर जो क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस भारतीय राज्य की तट रेखा सबसे छोटी है? क्या उत्तर होगा इस प्रश्न के लिए बतलाइए। किस भारतीय राज्य की तटीय रेखा सबसे छोटी है? क्या उत्तर हो जाएगा इस प्रश्न के लिए बतलाइए। Satyendra Tiwari ji good morning, happy new year. हाँ बलवंत, क्या उत्तर हो जाएगा? शेयर करते चलो, वीडियो की लिंक को शेयर करते चलो। स्क्रीन पर जो क्वेश्चन है इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा? Right answer for this question. तो यहां पर सही उत्तर क्या है सभी बताएंगे। तो सबसे छोटी तटरेखा कितनी है, किसकी है? तो राइट आंसर है गोवा, ऑप्शन नंबर ए इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से क्या महात्मा गांधी के सत्याग्रह के सिद्धांत के मूल सिद्धांतों में से एक नहीं था? बतलाइए।
ऑप्शन नंबर परहेज यहां पर सही उत्तर हो जाएगा। क्या हो जाएगा? परहेज। नेक्स्ट क्वेश्चन, पंडवानी जैन साहब, अच्छा स्क्रीन पर जो क्वेश्चन है मेरी तरफ से सबको डिजिटल दावत, डिजिटली गुलाब जामुन। अच्छा ऐसा है क्या? क्या उत्तर हो जाएगा इस प्रश्न के लिए बतलाइए। तो पंडवानी किस राज्य का है? ऑप्शन नंबर बी इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। राइट आंसर है छत्तीसगढ़ इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। टेलीग्राफ लाइन पहली बार किसके बीच में लगाई गई थी? राइट आंसर क्या है? हम्म, नया साल शुभकामनाएं। कोलकाता से आगरा 1851 में। हम्म, लेंस के पावर की क्षमता क्या है बतलाइए। हम्म, हमारे घर मकर संक्रांति के लड्डू बन गए भैया। हाँ, हमारे इधर अभी बनना शुरू नहीं हुए, इधर पे बन गए संक्रांति के लड्डू, तिल के लड्डू, सूजी के लड्डू, लाई के लड्डू, गुड़ के लड्डू, फिर बेसन के लड्डू। स्क्रीन पर जो क्वेश्चन है यहां पर सही उत्तर क्या हो जाएगा? डायोप्टर। ऑप्शन नंबर डायोप्टर इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, ट्रोकोमा किस अंग की बीमारी है? क्या उत्तर होगा बतलाइए। शेयर करते जाइए वीडियो की लिंक को। हम्म, बहुत बढ़िया। क्या उत्तर हो जाएगा इस प्रश्न के लिए बतलाइए।
तो यहां पर सही उत्तर क्या हो जाएगा? <clears throat> ट्रोकोमा किस अंग की? तो यहां पर सही उत्तर हो जाएगा ट्रोकोमा आंखों की बीमारी है। ऑप्शन नंबर बी इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सोडियम का सबसे प्रचुर मात्रा में लवण कौन सा है बतलाइए। सोडियम का सबसे प्रचुर मात्रा में कौन सा लवण है? राइट आंसर क्या है बतलाइए। सोचिए जी, समझिए जी, आंसर क्या हो जाएगा इस प्रश्न के लिए बतलाइए। हम्म तो यहां पर सही उत्तर क्या है बतलाइए। वेरी गुड जी, वेरी गुड। चलिए देखते हैं। तो यहां पर सही उत्तर हो जाएगा, राइट आंसर है सोडियम की सबसे प्रचुर मात्रा में लवण कौन सा है? तो सोडियम का सबसे प्रचुर मात्रा में लवण है sodium chloride. Option number D इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। कोई बात नहीं, रोहित मिश्र ntpc स्वागत है आपका। नंद कुमार मिश्रा, अरविंद, सोडियम क्लोराइड सही उत्तर हो जाएगा, NaCl। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला प्रश्न, विधान परिषद की सदस्यता के लिए न्यूनतम आयु सीमा कितनी होनी चाहिए बतलाइए। हैप्पी न्यू ईयर मेरी तरफ से। हम्म राइट आंसर क्या है इस प्रश्न के लिए बतलाइए। स्क्रीन पर जो क्वेश्चन इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा? हम्म चलिए देखते हैं। तो यहां पर सही उत्तर क्या हो जाएगा, राइट आंसर इस प्रश्न के लिए, तो न्यूनतम सदस्य संख्या इसकी होनी चाहिए, राइट आंसर हो जाएगा 30 वर्ष। ऑप्शन नंबर सी इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। 30 साल इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। हम्म हिमालय किस क्षेत्रीय विभाजन की काली और तीस्ता नदियों के बीच स्थित है बतलाइए। राइट आंसर क्या है इस प्रश्न के लिए बतलाइए जी। राइट आंसर क्या है इस प्रश्न के लिए बतलाइए। बहुत अच्छे जी, बहुत अच्छे। राइट आंसर क्या है इस प्रश्न के लिए? चलिए देखते हैं। तो काली और तीस्ता नदियां जो हैं कौन से हिमालय का विभाजन करती हैं? राइट आंसर क्या हो जाएगा इस प्रश्न के लिए? तो काली और तीस्ता नदियां जो हैं ये मिलकर कौन से हिमालय का विभाजन करती हैं? पाल हिमालय का। नेपाल हिमालय जो है आपका Nepal Himalaya, option number B इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। काली तीस्ता नदी नेपा, काली नदी नेपाल से आती। अरे हे भगवान, तो थोड़ा बहुत तो दिमाग भी तो लगा लो। नेपाल हिमालय इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। राइट आंसर है नेपाल हिमालय, ऑप्शन नंबर सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। भारत में बिजली उत्पादन का प्रमुख स्रोत क्या है बतलाइए। आया आ जाओ नंद कुमार, काहे को कद्दू का जैसा रंग का इमोजी बनाकर भेज रहे हो नंदू कुमार? हम्म, राइट आंसर क्या है इस प्रश्न के लिए? अरे जैन साहब, आप मंदिर जाने वाले थे, आप तो अभी यहीं पे हो। हम्म, भारत में बिजली उत्पादन का प्रमुख स्रोत क्या है? तो भारत में बिजली के उत्पादन का प्रमुख स्रोत है कोयला। कोयले से सबसे ज्यादा बिजली उत्पादित की जाती है भारत में। राइट आंसर है। हम्म, गलत हो गया प्रभु, इसीलिए हमने सोचा कि कद्दू जैसा मुंह बना के धोखे से अगर ससुर जी यही वाला फोटो देख लेते तो तुरंत कह देते दामाद जी का फोटो अच्छा नहीं है, शादी कैंसिल। ध्वनि का अध्ययन क्या कहलाता है बतलाइए। अच्छा बस में है, ओके जैन साहब, हैप्पी मंदिर डे। हम्म, स्क्रीन पर जो क्वेश्चन, इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा? राइट आंसर, ध्वनि के अध्ययन को क्या कहा जाता है? राइट आंसर क्या है इस प्रश्न के लिए बतलाइए। अंकित सरोज, राजन गौतम, कपिल। दोस्तों शेयर करते चलो वीडियो की लिंक को। अरे तो क्वेश्चंस खत्म तो होते तभी तो रिवीजन कराएंगे कि अभी बीच में से रिवीजन करा देंगे, बता दो। बीच में से करा दे रिवीजन, एक बार चलने दो, दो पहले पूरे, फिर तो रिवीजन कराएंगे ना। तो यहां पर सही उत्तर क्या हो जाएगा? राइट आंसर, ध्वनि के अध्ययन को क्या कहा जाता है? तो ध्वनि के अध्ययन को राइट आंसर हो जाएगा एकोस्टिक कहते हैं। क्या कहते हैं? एकोस्टिक इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर सी इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। एकोस्टिक इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। ध्वनि के अध्ययन को एकोस्टिक कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। डेंगू बुखार किसके कारण होता है? हिरन को इंग्लिश में कहते हैं deer, oh my dear happy new year. Screen पर जो क्वेश्चन, इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा? हम्म, बहुत अच्छे। ब्रेड से बनता है बर्गर और आप और हम मिलकर मनाएंगे न्यू ईयर। हम्म, स्क्रीन पर जो क्वेश्चन, इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा? धूप आ रही है पूरब की तरफ से और हैप्पी न्यू ईयर हमारी तरफ से। क्या उत्तर हो जाएगा इस प्रश्न के लिए? वायरस। डेंगू बुखार किसके कारण होता है? वायरस के कारण होता है। राइट आंसर हो जाएगा इस प्रश्न के लिए। अगला प्रश्न ये रहा स्क्रीन पर।
भारतीय संविधान में राष्ट्रपति के चुनाव की विधि किस देश से ली गई है? राइट आंसर क्या है इस प्रश्न के लिए बतलाइए, क्या उत्तर हो जाएगा इस प्रश्न का? तो यहाँ पर सही उत्तर क्या हो जाएगा, राइट आंसर क्या है, कौन से देश के संविधान से ली गई है? तो ये ली गई है आयरलैंड के संविधान से। ऑप्शन नंबर सी इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा, आयरलैंड के संविधान से ली गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। पृथ्वी सूर्य से किस दिन अधिकतम दूरी पर होती है? क्या उत्तर हो जाएगा इस प्रश्न के लिए बतलाइए। पृथ्वी सूर्य से किस दिन अधिकतम दूरी पर होती है? राइट आंसर क्या है? बलवंत, शुभम, वीडियो लाइक करते जाओ यार, हैं, वीडियो लाइक करते जाओ सभी, जो भी चैनल पर नए सब्सक्राइब करते जाओ, वीडियो लाइक करते जाओ। क्या उत्तर हो जाएगा इस प्रश्न के लिए बतलाओ। तो यहां पर सही उत्तर क्या हो जाएगा? ये होती है किसने दिन? 4 जुलाई को। ऑप्शन नंबर बी इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा, 4 जुलाई इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, अगला प्रश्न ये रहा स्क्रीन पर। किस बिल के द्वारा सरकार एक वर्ष के लिए राजस्व संग्रह का प्रस्ताव रखती है? क्या उत्तर हो जाएगा बतलाइए। कौन से बिल के द्वारा सरकार एक वर्ष के लिए, राइट आंसर क्या है इस प्रश्न के लिए बतलाइए। जी हाँ, तो यहां पर सही उत्तर क्या हो जाएगा? बहुत अच्छे जी, बहुत अच्छे। चलिए, तो यहां पर सही उत्तर क्या हो जाएगा?
तो यहां सही उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर वित्त विधेयक, ऑप्शन नंबर सी इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। वित्त विधेयक इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। गुरुदेव दोबारा और क्या, अरे तो भगवान हमने कौन सा तुमसे कहा लाइक करने के, तुम धन्य हो, तुम धन्य हो, तुम्हारे जैसे चाचा मिल गए ना अगर हमारे बेटे को, तो तुम तो लंका लगवा दोगे मिश्रा जी, हैं। स्क्रीन पर जो क्वेश्चन, इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा? राइट आंसर, झीलों या तालाबों में वनस्पतियों और जीवों को क्या कहा जाता है? राइट आंसर क्या है बतलाइए। पूजा मित्तल, आईपीएस यादव जी, जैन साहब, राइट आंसर क्या है? चंदन कुमार तिवारी जी, कृतु, हरचरण कुशवाहा, अंशु, सुखविंदर नेहरा, क्या उत्तर हो जाएगा इस प्रश्न के लिए बतलाइए। शेयर करते चलो, अगला प्रश्न आंसर देना है। बलवंत मार्को, हाँ ये मिश्रा जी अलग फिल्म है एक, हाँ राइट आंसर क्या है इस प्रश्न के लिए बतलाइए। हम्म, तो यहां पर सही उत्तर हो जाएगा इस प्रश्न के लिए, सही उत्तर हो जाएगा lentic biota, option number B इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। लेंटिक बायोटा कहेंगे इसके लिए। झीलों या तालाबों में वनस्पतियों और जीवों को क्या कहा जाता है? तो वो कहलाते हैं लेंटिक बायोटा। राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, बताओ आप क्या उत्तर हो जाएगा इस प्रश्न के लिए। प्रमुख रूप से किस कैंसर का कारण बनती है? राइट आंसर क्या है इस प्रश्न के लिए? चंदन, एस के काजल, अच्छा तुम, तो यहां पर सही उत्तर हो जाएगा त्वचा का कैंसर, ऑप्शन नंबर डी इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। राइट आंसर है। अगर हमें रास्ते में चलते समय एक जगह सांप दिख जाए, एक तुम्हें तुम दिख जाओ नंदू, तो तुम्हें पता है हम सबसे पहले किस में लट्ठ मारेंगे? हम्म, पता है। निम्नलिखित में से सबसे बड़ा स्तनपायी कौन सा है? अगर हम रास्ते में जा रहे हैं धोखे से कहीं सांप दिख जाए और वहीं पे तुम भी दिख जाओ, तो पता है सबसे पहले हम किस में लट्ठ देंगे? हम्म, समझ रहे हो कि नहीं समझ रहा हो? हाँ, तो यहाँ पर सही उत्तर क्या हो जाएगा? राइट आंसर है व्हेल मछली, ऑप्शन नंबर ए इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। राइट आंसर है इस प्रश्न के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से किसे सेल का पावर हाउस कहा जाता है? राइट आंसर क्या है इस प्रश्न के लिए बतलाइए। बताने का नहीं, मन में रखने का। हाँ, ओपन नहीं करने का बात। स्क्रीन पर जो क्वेश्चन इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा? राइट आंसर है इस प्रश्न के लिए। सबसे पहले मैं उसमें वो लठ मारूंगा जिसने बोला कि मुझे इस वाले रास्ते से जाना चाहिए। कौन था वो जिसने मुझे इस रास्ते से भेजा कि मुझे दोनों में से किसी एक को चुनना पड़ रहा है? तो राइट आंसर है इस प्रश्न के लिए माइटोकॉन्ड्रिया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। न्यू राइट आंसर क्या है इस प्रश्न के लिए बतलाइए। क्या मैं तुम्हें क्यों मारूंगा भाई, है तुमने क्या बिगाड़ा है? तुम गजब सोचते हो, हद है, मतलब अपने मन से कुछ भी सोच, इतने बुरे भी नहीं हैं हम, माना कि हैं लेकिन इतने बुरे भी नहीं हैं। शेयर करते चलो वीडियो की लिंक को, चैनल पर जो भी नहीं सब्सक्राइब करते चलो। क्या उत्तर होगा इस प्रश्न के लिए? तो ये ऑक्सीजन को प्राप्त करने के लिए मदद करते हैं। राइट आंसर हो जाएगा हरचरण, बलवंत, रोशन कुमार, दीक्षांत। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है, ये रहा स्क्रीन पर। संविधान सभा को संबोधित करने वाला अंतिम ब्रिटिश गवर्नर जनरल कौन था? राइट आंसर क्या है इस प्रश्न के लिए बतलाइए। Ranjit Kumar, R double K, mission NTPC. क्या उत्तर हो जाएगा इस प्रश्न के लिए? एलपी कुमार। तो यहां पर सही उत्तर हो जाएगा Mountbatten, option number B इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा, राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, अगला प्रश्न, प्रकाश की गति किसमें अधिकतम होती है? राइट आंसर क्या है बतलाइए। प्रकाश की गति किसमें अधिकतम होती है? राइट आंसर क्या है बतलाइए। सर तेज पढ़ाइए, अब इससे तेज क्या पढ़ाएं? तेल पी जाएं हम, एक गैलन तेल पी जाते हैं, शब्द फिसल फिसल के निकलेंगे स्पीड में आगे, हैं। अभी क्या पानी की वजह से फ्रिक्शन हो रहा है गले में, इसीलिए शब्द अटक अटक के निकल रहे हैं। इससे तेज पढ़ाएं, एक गैलन तेल पी जाते हैं, गला एकदम चिकना हो जाएगा, फिसल फिसल के निकलेंगे शब्द, हैं। गजब व्यक्ति हो, इससे ज़्यादा तेज क्या पढ़ा दें भैया बताओ। स्क्रीन पर जो क्वेश्चन, इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा? तो यहाँ पर राइट आंसर है निर्वात। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, यदि वस्तु पर लगाया गया बल बल की दिशा के विपरीत है तो वस्तु की गति में क्या चेंजेस होंगे? क्या उत्तर है इस प्रश्न के लिए बतलाइए। राइट आंसर क्या है? I am इंसान, नॉट आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, कि तुमने प्रोग्राम सेट किया और हम तेज बोलने लगे, जो स्पीड रहेगी वही ना बोलेंगे। राइट आंसर क्या है इस प्रश्न के लिए? तो यहाँ पर सही उत्तर हो जाएगा घटेगी। आप वस्तु की दिशा के विपरीत अगर बल लगाते हो तो दिशा क्या हो जाएगी? घट जाएगी, बल, अ, जो वस्तु की गति जो है घट जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, ट्यूबलाइट में इस्तेमाल होने वाला चोक जो है मूल रूप से क्या होता है? राइट आंसर क्या है बतलाइए। Happy new year Sharma ji, happy new year. क्या उत्तर हो जाएगा इस प्रश्न के लिए बतलाइए। भंवर सिंह, बाबलू मीना, बाबू मीना, क्या उत्तर हो जाएगा? तो यहां पर सही उत्तर हो जाएगा इंडक्टर, ऑप्शन नंबर ए इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन अपने संदेश के प्रचार के लिए हिंदी का उपयोग करने वाले पहले भक्ति मार्ग के संग थे, संत थे? राइट आंसर क्या है इस प्रश्न के लिए बतलाइए। भक्ति मार्ग के संत पहले कौन थे? राइट आंसर क्या है बतलाइए। तिवारी जी, कृष्णा गौर, सुखविंदर नेहरा, अंकित कुमार, हरचरण कुशवाहा, निष्का जैन। क्या उत्तर हो जाएगा इस प्रश्न के लिए बतलाइए। तो यहाँ पर सही उत्तर हो जाएगा रामानंद जी इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। राइट आंसर है रामानंद जी इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। जिसके भी गलत हुए हैं आंसर सही करते जाइए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, अगला प्रश्न यह रहा स्क्रीन पर। अधिसूचित अल्पसंख्यक समुदायों से संबंधित मुद्दों पर अधिक दृष्टिकोण केंद्रित करने के लिए अल्पसंख्यक मामलों के मंत्रालय को किस वर्ष स्थापित किया गया था? राइट आंसर क्या है इस प्रश्न के लिए बतलाइए। अल्पसंख्यक मामलों के मंत्रालय को किस वर्ष जो है स्थापित किया गया था? राइट आंसर क्या है इस प्रश्न के लिए बतलाइए। अल्पसंख्यक मामलों के मंत्रालय को किस वर्ष स्थापित किया गया था? राइट आंसर क्या है इस प्रश्न के लिए चलिए देखते हैं। तो यहां पर सही उत्तर हो जाएगा 2006 में। ऑप्शन नंबर सी इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। 2006 इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन सी रिट को व्यक्तिगत स्वतंत्रता को एक बुलवर्क के रूप में जाना जाता है? राइट आंसर क्या है इस प्रश्न के लिए बतलाइए जी। तो यहां पर सही उत्तर क्या हो जाएगा? जो भी चैनल पर नए चैनल सब्सक्राइब करते जाइएगा, बेल आइकन ऑन करते जाइएगा। स्क्रीन पर जो क्वेश्चन है इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा? राइट आंसर क्या है? हाँ जी, तो यहां पर सही उत्तर क्या है? Right answer for this question, तो यह है बंदी प्रत्यक्षीकरण, ऑप्शन नंबर बी इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। बंदी प्रत्यक्षीकरण इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, अगला प्रश्न ये रहा स्क्रीन पर क्वेश्चन है। भारत में अर्थव्यवस्था के लिए विकास की हिंदू दर शब्द, ये शब्द किसने गढ़ा? क्या उत्तर हो जाएगा बतलाइए। Test set paper comment box में शेयर हो रहा है, लिंक पर क्लिक करके वीडियो देख लीजिए। जो भी चैनल पर नए हैं चैनल सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन ऑन कर लें। क्लास रोज होती है, आप पर डे आ सकते हैं। वीडियो टेस्ट सेट पेपर जरूर लगा लीजिएगा, फ्री टेस्ट सेट पेपर है आपके लिए। आपकी स्पीड को चेक करने का सबसे आसान तरीका, 10 मिनट में 40 क्वेश्चन है स्पीड में, आप उनको ज़रूर पढ़ लेना। और ये आज का आखिरी क्वेश्चन है, इसके बाद में हम हाँ नेक्स्ट क्लास में पढ़ेंगे। टेस्ट लगा लो सभी, अभी तो 2-3 दिन ntpc के पेपर है ही नहीं। हाँ 2-3 दिन अभी ntpc के पेपर तो है नहीं, तो लाइव एनालिसिस तो सेंटर पर जब पेपर शुरू होगा तभी चलेगा, ठीक है। तो तब तक आप कोशिश करिए कि अपना रिवीजन अच्छे जी। बहुत बहुत धन्यवाद। योजना वाला पूरा वीडियो बना दूंगा मैं, आज ही बना दूंगा, पक्का बना दूंगा, योजना वाला पूरा वीडियो बना दूंगा मैं, ठीक है। Thank you so much, happy new year oh my dear. हम मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। बहुत बहुत आभार। हाँ जी, बहुत बहुत आभार, धन्यवाद आप सभी का। अगले वीडियो में फिर से मुलाकात होगी। science पढ़ेंगे 11 बजे, है ना, ठीक, 11 बजे science की क्लास में पढ़ेंगे, ठीक। बहुत बहुत धन्यवाद, थैंक यू, थैंक यू। हाँ, योजना वाला वीडियो बना दूंगा मैं, ठीक। थैंक यू सो मच, बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों, बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का आभार। गुप्ता जी बहुत बहुत धन्यवाद, जैन साहब, पूजा मित्तल, एस के काजल, दीक्षांत गुर्जर, आईपीएस पूजा यादव, मिशन ntpc, नंद कुमार मिश्रा, बलवंत मार्को, सभी का बहुत बहुत धन्यवाद, आभार। चलो अगले वीडियो में मुलाकात होगी आपसे, तब तक अपना ख्याल रखें, मस्त रहें। राधे राधे जी, राधे राधे। खान साहब बहुत बहुत धन्यवाद, थैंक यू।